सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय Jain news channel channel Mahalaxmi की ओर से आप सभी को सादर जयंत करते हैं आज की शुरुआत। कुछ ऐसी जानकारी के साथ जिसके बारे में चिंतन मनन जरूरी है हमारे बीच में। कुछ चोरी हो जाती हैं, स्मगल होके बोरियां लगती हैं, हमें तकलीफ होती है। सैकड़ों प्रतिमाएं आज हमारी मालखाने में पुलिस के बंद हैं या वहाँ से पुरातन पहुँच जाती है जहाँ पर उनका उतना सम्मान नहीं मिलता, शरण होता रहता है, हमें तकलीफ होती है। मूर्ति भंजकों ने तकलीफ करी तो तकलीफ होती है। और जो इस तरीके से खेतों में बिखरी पड़ी हैं बरसों से, इन्हें देखकर हमें कुछ असर होता है। जहाँ पर हमें तुरंत नियंत्रण करना चाहिए वहाँ हम आंख बंद करे बैठे रहते हैं। जब कोई मूर्ति भंजक या मूर्ति चोर इनको लेकर जाएगा, जब बोरियां लगाएगा, तब हम कहेंगे हाय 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 ये क्या हो गया। बात करें मध्य प्रदेश, जो जैनों का गढ़ कहा जाता है, धार जिले की बात करें, वहाँ के डुडरू गाँव की बात कर रहे हैं। हमें एक श्रावक भाई ने जानकारी भेजी है, नंद किशोर जी यहाँ पर हैं जो इस देख रेख को देख रहे हैं, जिन्होंने कुछ ये फोटो निकाल के अपने फेसबुक पोस्ट पर निकाली। एक सज्जन ने फिर हमें और जानकारी दी कि मैं जब पिछली बार गया था तो मैंने देखे थे इनके ऊपर कोई सिंदूर नहीं था। अब कोई इसे गणेश जी मानता है, कोई शिव जी मानता है, कोई शंकर जी मानता है, कोई कुछ मानता है, बस उस हिसाब से इसको पूजा जाता है। जिस तरीके से खेतों के अंदर फल फूल पौधे फैले होते हैं ना, कोई ठोकर मारता है, कोई कुछ करता है, अपनी अपनी चीज़ निकालता है, बाकी यूं ही छोड़ता है। आज हमारे यहाँ जगह जगह प्रतिमाएं यह कह रही हैं, खंडित हो गई हैं, शरण हो रहा है, अभी तो कुछ बचा है वह भी नहीं बचेगा। हमारे कई हमारे अपने स्वयं जैन समाज के म्यूजियम हैं, वहाँ पहुँचाई जाए जो खंडित हैं, बाकी जो ठीक हो गए। इस तरह जो हजारों वर्ष प्राचीन हमारी संस्कृति है, पुरातन है, अगर इसको हम समेटते नहीं रहे और इनको नष्ट करते रहे तो ध्यान रखिएगा कि हमारी लकीर की शुरुआत वर्ष इससे होगी, प्राचीन सब मिट जाएगा। अभी तो MAHAVIR से बोलते हैं, बाद में MAHAVIR से बोलने वाले भी कुछ क्षण में, कुछ सालों बाद वह भी नहीं मिलेंगे। कहेंगे ये तो पंचम काल की देन है, इस वैष्णव धर्म की एक शाखा बन के अलग बन गए हैं, पता नहीं क्या क्या कहेंगे जो आज हम सुनते हैं। अपनी पुरातन संस्कृति को, अपने वैभव को बचाने के लिए क्या कोई दूसरा आएगा? नहीं, स्वयं करना होगा। अपनी कमेटियों को, अपने संसाधनों को, अपनी संस्थानों को इसके लिए जागरूक होना होगा। दूसरे के कब्जे में है उससे तकलीफ होती है, और जो हमारी यूं ही दिखती है उस पर हमारे मुंह से चू चू भी नहीं निकलती है। बरसों से इसी तरह धार के इस जगह पर कानवन के क्षेत्र के अंदर डगरों गांव के पास इस तरह ये फैली विरासत, कहते हैं इतनी ही नहीं है, बहुत बाकी है। जब यहाँ खुदाई हुई तो देखकर आदमी हैरत पड़ जाएगा कि हमारी विरासत कितनी प्राचीन, कितनी वैभवशाली है। बचाओ अपनी संस्कृति को, धरोहर को, विरासत को। दो दिन पहले आपको बड़ाई की थी हमने कि जहाँ पर 80 किलो सोना है, जी हाँ समझ गए आप, ग्वालियर के अंदर स्वर्ण मंदिर के वही दृश्य दिखा रहे हैं आपको, उसी स्वर्ण मंदिर की बात कर रहे हैं। अच्छी तो अच्छी बता रहे हैं, आज बुरी तो बुरी। जब वो वीडियो देखा तो एक हमारे श्रावक ने तुरंत हमें ये फ़ोटो परोस दिए जो आपको दिखा रहे हैं कि भाई साहब आपने बताई अच्छी अच्छी बातें, पर वहाँ पर क्या हो रहा है ये एक यह भी दिखाओ। मैंने देखा और उन्होंने वहाँ से, वहाँ से अधिकारी से बात भी करी कि भैया पूरे मंदिर में कहीं जैन ध्वज नज़र नहीं आ रहा है, पर ये जब अयोध्या में श्री राम जी मंदिर बना वो वाले सारे ध्वज आज भी नज़र आ रहे हैं, ऐसा क्यों है? तो उन्होंने कहा पता नहीं है, हमारे श्री राम जी हमारे भगवान कहे जाते हैं, कहे जाते हैं, वीतरागता में कहे जाते हैं। जहाँ पर वैष्णव धर्म में समाप्ति होती है वहाँ से हमारे धर्म में शुरुआत होती है। सम्यक दृष्टि जीव शायक सम्यक दृष्टि के रूप में भगवान के रूप में सिद्धालय गई, ये कहा जाता है। लेकिन इस तरीके से झंडों से पहचान हम अपने मंदिरों पर अपने पंचरंगा ध्वज जैन ध्वज तो लगाने की हिमायत नहीं करते हैं, जो हमारे गौरव का प्रतीक है, हमारे सम्मान का प्रतीक है, हमारी पहचान का प्रतीक है, उन्हें तो लगाते नहीं है। और इस लगा के जो बाजार में लग रहे हैं उनके साथ हमारे में लगकर हम अपना बहुत ज़्यादा श्रेय लेने लगते हैं। किधर जा रहे हैं, दशा और दिशा हमारी बिगड़ती जा रही है। कुछ कभी-कभी कम से कम अधिकारियों को तो अपने इसका इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। अपनी पहचान को मत मिटाइए, दूसरे की पहचान अपने में मत जोड़िए, अपने वजूद को अपने पैरों पर खड़े होने की क्षमता दीजिए, अपने मंदिर को अपनी पहचान दीजिए, अपने दिगंबरत्व की पहचान दीजिए। कहीं ये ना हो कल उस पानी के अंदर ये दूध मिलकर पानी पानी बन जाए। अपनी पहचान को तो कम से कम रखने की जिम्मेदारी हमारी है। जो कमेटियां हैं उनको सजग होना जरूरी चाहिए और इस तरह की गलतियां नासूर ना बन जाएं उससे पहले उसका इलाज कर लेना चाहिए। बिहार से प्रवीण भाई ने जानकारी दी हमें। 2009 की घटना याद है आपको, जब इंदौर से 256 लोगों का एक समूह शिखरजी यात्रा जा रहा था, तो बीच में कुछ अराजक लोगों ने उन्हें रोक दिया। बहुत ज़्यादा दिक्कतें आई, बहुत ज़्यादा दिक्कतें आई, मानसिक और शारीरिक प्रताड़ना हुई। और उसके लिए फिर इंदौर समाज की ओर से कुछ लोगों ने उपभोक्ता फोरम के अंदर जैन समाज की ओर से अपील शामिल कर दी। Advocate Arvind Jain, cyber expert Rohit Jain, Saurabh Jain आदि कई लोगों ने इसको मिलकर आगे पहुंचाया। और कहते हैं सरकारी विभाग से लड़ना आसान नहीं होता है, RAILWAY से लड़ रहे थे और देखिएगा, कहते हैं जब सच्चाई का साथ मिलता है तो अदालत भी सही न्याय देने में रुकती नहीं है। और यहाँ पर उपभोक्ता फोरम से मिला है, 1 अप्रैल की बात है, जब उसने अपना निर्णय सुनाया कि RAILWAY उन 256 यात्रियों जैन बंधुओं को जो शिखरजी जा रहे थे इंदौर से, उनको शारीरिक और मानसिक जो प्रताड़ना हुई उसके लिए वह मुआवजा दे 12,90,000 रुपये का। अगर हम अपने प्रति चेतते रहेंगे, अपने धर्म के प्रति, समाज के प्रति, संस्कृति के प्रति रखते, तो ध्यान रखिएगा कोई ना कोई हाथ उठाकर साथ देने वाला मिल जाएगा, बशर्ते आप में कदम चलने की और बोलने की क्षमता हो, डरने की नहीं, दबाने की नहीं, कमरे में छिपे रहने की नहीं। दक्षिण में लेकर चलते हैं, KARNATAKA में चलते हैं, मांड्या जिले के मुद्दूर तहसील के ARTIPURAM में दिगंबर जैन मठ के आपके पास दर्शन करा रहे हैं। बहुत कुछ चित्र हैं जो आपको बुला रहे हैं। 1300 साल प्राचीन जगह है ये।
जहाँ पर कभी चौदह मंदिर थे, आज वह शरण की कगार पे हो रहे हैं। बड़े पहाड़ के ऊपर यहाँ पर भगवान बाहुबली की खड़गासन PRATIMA है, आकर्षण का केंद्र है, अतिशयकारी कही जाती है। और दूसरे पर चौदह जिन मंदिरों के अब कुछ कुछ जगह शरण के रूप में आप देख सकते हैं। आदिनाथ मंदिर का भी मंदिर है यहाँ पर। यहाँ पर किस तरीके से शरण हो रहा है, व्यवस्थाएं अनुकूल न होने से, यात्रियों के ना आने से आज दशा किस किस दिशा में पहुंच जाते हैं, हरास के रास्ते बढ़ते जाते हैं, यह दिखा रहे हैं। इस तरह के क्षेत्रों पर अगर यात्री आते हैं, जैन आते हैं, बंधु आते हैं, तो कहते हैं विकास का चक्र चलता रहता है, और जैसे विकास का चक्र थमता है तो सब कुछ शरण की ओर चलता है। अब यहाँ पर जीर्णोद्धार हो रहा है, देख रहे हैं आप, रूप संवर रहा है। हजार साल से पुराना मंदिर, इतिहास उस जगह का तेरह साल, आज हम पच्चीस पच्चीस पचास साल के मंदिरों को देख रहे हैं और ऐसे प्राचीन अपनी संस्कृति को, विरासत को यूं ही छोड़ देते हैं। नोट कर लीजिएगा, मांड्या जिले के इस ARTIPURAM दिगंबर जैन मठ के पास जरूर दर्शन करने जब भी KARNATAKA आए जरूर आइएगा और इस जीर्णोद्धार में सहयोग दीजिएगा। अपने प्राचीन तीर्थ, सौ नए तीर्थ का निर्माण एक प्राचीन जीर्णोद्धार तीर्थ के बराबर होता है, ऐसा हम संतों से सुनते आ रहे हैं। ये आपको दिखा रहे हैं रेल राजभाषा का अंक, जिसमें पर्युषण क्षमावाणी का एक लाख लेख जैन समाज पड़ा है। ये दिखा के उन्हें खास बात की आपको। आज हम बता रहे हैं कि हमारा जितना भी दिमाग वाला समाज है ना, जो सरकारी सैकड़ों पीएसयू हैं, सरकारी विभाग है जिनमें हमारे जैन भाई कार्यरत हैं, और लगभग अधिकांश के अंदर फिफ्टी से ज़्यादा इन विभागों के अंदर अपने अपने हाउस जर्नल छपते हैं। हर सर, हर संस्थान का है कि अपना राजभाषा में छपेगा, कोई और ना कोई, किसी का मंथली होता है, किसी का तीन त्रैमासिक होता है, किसी का छमाही होता है, किसी का वार्षिक होता है। उनमें लेख लिखते हैं आप लोग। ये लेख आपको इसलिए दिखा रहे हैं, जहाँ जहाँ पर जैन बंधु का ऐसा कोई शादी प्रतिष्ठान होगा सरकारी जिसमें जैन समाज के लोग नहीं होंगे। यह इसलिए बताया है कि जब भी ऐसे आपके हाउस जर्नल छपते हैं, न्यूज़ लेटर छपते हैं, तो अपने समाज की, अपनी संस्कृति के बारे में जरूर लेख लिखिए। जैनेतर समाज तक अपनी जानकारी पहुंचाने का इससे बड़ा माध्यम कम से कम लिटरेट समाज के अंदर आपको नहीं मिल सकता। अपने अपने प्रतिष्ठानों के उन सब असल लोगों तक पहुंचाते हैं आप जो जरूर पढ़ते हैं उस लेख को और जानकारी आपकी फैलाकर आवश्यक रूप से पहुंचाते हैं। ये एक ऐसा जरिया है जो आज आपको इसलिए बताया है कि जितने भी पीएसयू हैं, सीपीएसयू हैं, स्टेट पीएसयू हैं, प्रतिष्ठान है, सरकारी विभाग है, सरकारी कर्मचारी, जहां जहां पर ऐसे हाउस जर्नल न्यूज़ लेटर छपते हैं, उन सब में अपने आलेख में अपनी संस्कृति के बारे में, अपने तीर्थों के बारे में, अपनी विरासत के बारे में जरूर लिखिए।
दस लाइन लिखिए, बीस लिखिए, पच्चीस लिखिए, आधा पन्ना लिखिए लिखिए, पर उसमें प्रकाशित करवाएं। यह जैनेतर समाज के अंदर अब जैन संस्कृति को पहुंचाने का इससे बड़ा माध्यम आपको नहीं मिल सकता। हींग लगे ना फिटकरी, रंग भी चोखा आए। पहचान करने वाले को समझ के लिए थोड़ा भी बड़ा उपाय। फिर मिलेंगे आपके साथ। सादर jaijinendra.